वेल्केम बेग गाईज, जैसे कि आप question लिखा हुआ देख रहे हैं, क्या हम ऐसे दो number निकाल सकते हैं, जिनका sum दो हो और उनका product भी दो हो, ओके, so try करते हैं, जल्दी से, let number x and y, अब x plus y equal to हमने क्या लिया, हमें 2 चाहिए, और x into y equal to be 2 चाहिए, x को हम 1 ले लेते हैं, y को हम 1 ले लेते हैं, तो 1 plus 1 तो आपका 2 हो जाएगा, लेकिन product भी 1 होगा, तो यह possible नहीं है, क्या कुछ और ऐसा हो सकता है, जिससे हमें number मिल जाए, पूर्ण है, तो एक काम करते हैं, कुछ values वगेरा निकालते हैं, और देखते हैं कि, क्या कुछ possibility है, या नहीं, तो हमने क्या किया, पहले वाली equation से हम क्या करते हैं, x की value निकालते हैं, किस के terms में, y के terms में, और second में put कर देते हैं तो x निकाल लिया हमने और अब put करते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा 2y minus y square equal to 2 और फोड़ा shift करते है y square minus 2y plus 2 equal to 0 अब देखते हैं quadratic equation है solution क्या होते हैं आपके minus b minus b क्या होगे आपका plus 2 हो जाएगा b square b square मतलब 4 a क्या है आपका 1 4ac so 4 into 1 4 plus 2 8 divide by 2a ok so यह 2 plus minus root minus 4 divide by 2 तो एक सीज़ आप देखेंगे यह क्या आ रहा है आपका minus में 4 आ रहा है so यह imaginary number देगा यानि कोई भी real number यह possibility नहीं है और इसको further simplify करेंगे 1 plus minus i so जो भी number होगा आपका वो imaginary number होगा real number possibly नहीं है 1 plus i दूसरा y होगे आपका 1 minus i so x क्या हो जाएगा आपका x आपने क्या माना था 2 minus y so x आपका हो जाएगा पहला x हो जाएगा आपका 2 minus 1 plus i ओटा जो हो जाएगा 2 minus 1 minus i यह हो जाएगा आपका 1 minus i यह आपका पहला हो जाएगा और इसी तरह से x2 जबाब निकालेंगे सो आपके पास symmetric pair आ रहे हैं अगर आप one plus i लेंगे तो one minus i मिलेगा अगर आप one minus i लेंगे तो one plus i यानि आपके पास जो numbers होंगे वो हो गया एक one plus i एक one minus i अब आप इनको add करके देखेंगे तो क्या मिलेगा आपको i से i cancel हो जाएगा two required था और multiply करेंगे so one square minus i square जो जाएगा two so these are the two numbers जो आपके दोनों conditions को satisfy करेंगे